शिक्षा नीति के फर्स्ट पार्ट में मैंने 20 one liner important points cover कर लिए हैं और आगे के 50 पॉइंट्स और बचते हैं, 50 वन लाइनर क्वेश्चंस, वो भी इस वीडियो में कवर करेंगे। फ्रेंड्स, इस प्लेलिस्ट को भी आप ज़रूर देख लें। शिक्षा का विकास भारत में किस तरह से हुआ है, कौन कौन से आयोग बने, कौन कौन सी शिक्षा नीति बनी, सभी को मैंने बारी बारी से कवर किया है। चाहे गांधी जी की बुनियादी शिक्षा योजना हो और जितने भी आयोग व समितियाँ हैं भारत में, चार्ल्स वुड्स डिस्पैच हो, हंटर कमीशन हो चाहे, और शिक्षा प्रणाली सार्जेंट प्लान को भी कवर किया है, राधा कृष्णन आयोग, उसके बाद मुदालियर आयोग बना, कोठारी आयोग बना, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968, 1986 और ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, और शिक्षा से संबंधित सभी जो यशपाल समिति रिपोर्ट है 1992-93 की, सभी को हमने कवर किया है एक ही प्लेलिस्ट में 21 वीडियोज़ में। तो फ्रेंड्स, इस तरह के वीडियोज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। सर्व शिक्षा अभियान को कवर किया गया है 2001 पूरी डिटेल से, 8 मिनट का वीडियो है सिर्फ। RTE act 2009 को 3 पार्ट्स में कवर किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन इस वीडियो का, किसकी अध्यक्षता में विशेषज्ञों ने नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का मसौदा तैयार किया है? तो अध्यक्ष कौन थे फ्रेंड्स इस समिति के? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, के कस्तूरी रंगन। पिछले वीडियो में भी आपको बता दिया था। तो इससे सुब्रमण्यम समिति बनी थी फ्रेंड्स, इससे पहले उनकी सिफारिशें, उन्होंने सिफारिशें तैयार की थी इसके लिए सुब्रमण्यम समिति ने, लेकिन उसके बाद ये के कस्तूरी रंगन इनको बना दिया गया। ये इसरो के पूर्व अध्यक्ष हैं, इनको इसका अध्यक्ष बना दिया गया। अब सुब्रमण्यम सर का देहांत हो चुका है। छात्रों के मूल्यांकन के लिए बनाए गए राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स, छात्रों के मूल्यांकन के लिए एक स्पेशल राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र बनाया जाएगा, उसका नाम होगा परख। परख इसका नाम रहेगा। परख की फुल फॉर्म भी है, आगे आपको बताया जाएगा। के कस्तूरी रंगन कौन थे? तो ये थे फ्रेंड्स पूर्व इसरो के अध्यक्ष। इसरो एक संस्था है भारत में, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, अंतरिक्ष से संबंधित शोध यही संस्था करती है भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता की समिति का गठन कब किया गया था? तो जून 2017 में इस कमेटी का गठन किया गया था। कस्तूरी रंगन समिति ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति का मसौदा कब प्रस्तुत किया था? तो फ्रेंड्स, पिछले साल मई 2019 में इसने अपना मसौदा, अपना ड्राफ्ट प्रस्तुत कर दिया था। किस साल तक स्कूली शिक्षा में 100% GER की फुल फॉर्म यहाँ नीचे लिख रखी है, ग्रॉस इनरोलमेंट रेशो, यानी सभी को शामिल करना, एक तरह से स्कूली शिक्षा में सभी को 100% यानी हाजिरी के साथ माध्यमिक स्तर तक सभी के लिए शिक्षा का लक्ष्य रखा गया है। तो किस साल तक सभी तक माध्यमिक शिक्षा पहुंच जाएगी? 2030 तक ये लक्ष्य रखा गया है। वर्तमान में कक्षा 11 व 12 तक कितना है फ्रेंड्स? इसमें माध्यमिक इसमें 56.5% है। इसमें ग्रॉस इनरोलमेंट रेशो 56.5% से कहाँ तक ले जाया जाएगा इसको? 100% तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष तक उच्च शिक्षा में 50% GER यानी ग्रॉस इनरोलमेंट रेशो पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है? तो फिर ये है फ्रेंड्स 2035 तक उच्च शिक्षा में 50% का GER हासिल कर लिया जाएगा, यानी 50% जो बच्चे हैं वो ग्रेजुएशन किए हुए मिलेंगे। फिलहाल कितने हैं? 26.3%। 26.3% बच्चे ही स्कूल से कॉलेज की तरफ जा पाते हैं, लेकिन ये 2035 तक ये 50% करने का लक्ष्य है। नई शिक्षा नीति 2020 में किस आयु वर्ग के बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने का लक्ष्य रखा गया है? तो फ्रेंड्स पिछली जो शिक्षा नीति थी उनमें क्या था, 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए ये लक्ष्य रखे गए थे गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के, लेकिन अब फ्रेंड्स अब ये लक्ष्य चेंज कर दिए जाएंगे। और ये कब तक, अब इसमें प्री प्राइमरी को भी शामिल कर लिया गया है, यानी 6 साल से छोटे बच्चे, 3 साल के बच्चे ही शामिल हो जाएंगे और वो जब तक 18 तक स्कूल से पास आउट नहीं हो जाते तब तक इसमें शामिल रहेंगे, 6 से 14 वर्ष के बच्चे। और फ्रेंड्स 3 से 18 वर्ष के बच्चों को किस वर्ष तक गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान की जाएगी? तो 3 से 18 साल के बच्चों को ये जो लक्ष्य है 2030 तक हासिल कर लिया जाएगा कि इस आयु के सभी बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिल सके। अब किस कक्षा से बच्चों को कंप्यूटर की कोडिंग सिखाई जाएगी? कंप्यूटर कोडिंग किस कक्षा से सिखाई जाएगी? छठी कक्षा से। कंप्यूटर कोडिंग और वोकेशनल व्यावसायिक शिक्षा, वोकेशनल शिक्षा भी इसी कक्षा से दी जाने लग जाएगी, छठी कक्षा से ही। 8 वर्ष तक के बच्चों के लिए नया पाठ्यक्रम किसके द्वारा तैयार किया जाएगा? तो फ्रेंड्स जो स्कूल के बच्चे हैं उनके लिए पहले भी NCERT बनाती थी इनका सिलेबस, अब भी NCERT के द्वारा ही सिलेबस तैयार किया जाएगा। NCERT की फुल फॉर्म होती है National Council of Educational Research and Training. Next question, किन कक्षाओं में अब साल में 2 बार परीक्षाएं आयोजित होंगी? तो फ्रेंड्स 9वीं से 12वीं की कक्षाओं में लास्ट का जो 4 है, 5 + 3 + 3 4, लास्ट का 4 है, उसमें आती हैं 9वीं से 12वीं तक की कक्षाएं। इन कक्षाओं में क्या होगा, सेमेस्टर सिस्टम लागू होगा और साल में 2 बार परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, MPhil की फुल फॉर्म क्या है? Master of philosophy. तो सेमेस्टर सिस्टम फ्रेंड्स हरियाणा राज्य में पहले से ही लागू है। साल में 2 बार परीक्षाएं आयोजित होती हैं, 2 बार रिजल्ट जारी होता है। पूरे साल के सिलेबस को आधा आधा करके 2 बार परीक्षाएं ली जाती हैं। PhD की फुल फॉर्म क्या होती है? डॉक्टर ऑफ फिलोसफी, ये PhD की फुल फॉर्म होती है। PhD में दाखिला लेने के लिए अब क्या अनिवार्य होगा फ्रेंड्स? 4 वर्ष का ग्रेजुएशन कोर्स अनिवार्य होगा PhD में दाखिला लेने के लिए। पहले क्या था, MPhil किया हुआ होना चाहिए, लेकिन MPhil वाला जो सिलेबस है वो चौथे साल, ग्रेजुएशन के चौथे साल में रिसर्च का सिलेबस रहेगा। यदि कोई सिंपल ग्रेजुएशन करना चाहता है तो वो 3 साल का ले सकता है, वो भर्ती वगैरह के लिए एलिजिबल रहेगा। स्नातक कोर्स 1 वर्ष के बाद छोड़ने पर क्या मिलेगा? सर्टिफिकेट कोर्स माना जाएगा उसका ये। और 2 वर्ष तक करने के बाद डिप्लोमा माना जाएगा, जिस तरह से पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा होता है। और सर्टिफिकेट कोर्स कौन से माने जाते हैं? जैसे ITI वगैरह, 1 साल की ITI होती है वो सर्टिफिकेट कोर्स में गिनती होती है। 3 साल का डिग्री होती है वो ग्रेजुएशन मानी जाती है। और चौथा साल है वो रिसर्च के लिए पात्र उम्मीदवारों के लिए होता है, जो रिसर्च में जाना चाहते हैं, आगे PhD वगैरह करना चाहते हैं उनके लिए 4 साल का डिग्री कोर्स है। मई 2016 में किसकी अध्यक्षता में नई शिक्षा नीति के विकास के लिए समिति ने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी? तो फ्रेंड्स वो कौन थे? TSR Subramaniam समिति ने। इससे पहले कस्तूरी रंगन समिति से पहले कौन सी समिति थी जिसने इसी शिक्षा नीति को बनाया था? वो थी TSR Subramaniam समिति। इनके बाद में के कस्तूरी रंगन को अध्यक्षता में इसी समिति में थोड़ा बहुत चेंज करके कुछ सुझाव वगैरह मांग के तैयार किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अध्यापन के लिए न्यूनतम डिग्री योग्यता क्या होगी? तो फ्रेंड्स इसके लिए 4 साल का इंटीग्रेटेड बीएड कोर्स रहेगा। तो फ्रेंड्स आप यदि अध्यापन में जाना चाहते हैं तो 4 वर्ष का बीएड डिग्री, बीएड कोर्स में, बैचलर ऑफ एजुकेशन कोर्स में सीधा दाखिला ले लीजिए। आपको सिंपल जो ग्रेजुएशन होती है वो करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब फिलहाल ग्रेजुएशन के बाद बीएड का कोर्स होता है। तो फ्रेंड्स सीधे 4 साल के बीएड कोर्स में एडमिशन ले पाएंगे स्टूडेंट जो टीचर्स बनना चाहते हैं। हालांकि ये सिस्टम भी रहेगा कि जो सिंपल ग्रेजुएशन है उसके बाद भी बीएड में जा सकेंगे, कम साल में ही कर पाएंगे तब बीएड का कोर्स। किस वर्ष से? 4 वर्ष ये एकीकृत बीएड को अध्यापन के लिए अनिवार्य कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स इसको अनिवार्य योग्यता कर दिया जाएगा किस साल से? 2030 से कंपलसरी हो जाएगा जो भी टीचर बनना चाहेगा।
देश में शोध एवं अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए शीर्ष निकाय कौन सा होगा? तो फ्रेंड्स शोध को बढ़ावा देने के लिए नया निकाय बनाया जाएगा, नेशनल रिसर्च फाउंडेशन यानी NRF की स्थापना की जाएगी शोध एवं अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए। किन दो विषयों को पाठ्यक्रम में शामिल कर बढ़ावा दिया जाएगा? ये दो विषय हैं म्यूजिक और आर्ट, संगीत और कला को। और ये फ्रेंड्स प्रत्येक कक्षा के सिलेबस में शामिल किया जाएगा इनको। <clears throat> तो संगीत और कला को बढ़ावा दिया जाएगा नई शिक्षा नीति में। नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार <clears throat> अब तक किस कक्षा में बोर्ड समाप्त कर दिया गया है? अब फ्रेंड्स 10वीं क्लास का बोर्ड लगभग नाम मात्र का ही रह जाएगा, आगे केवल 12वीं का ही मेन बोर्ड की परीक्षाएं रहेंगी। अब केवल किस कक्षा में बोर्ड की परीक्षाएं होंगी? 12वीं कक्षा में। तो फ्रेंड्स ये भी डिसाइड किया गया है कि कुछ एक कक्षाओं में ही परीक्षाएं ली जाएंगी, जैसे कि तीसरी होगी, पाँचवीं होगी, आठवीं होगी। हर एक साल परीक्षाएं आयोजित नहीं की जाएंगी स्कूलों के द्वारा। तो ये भी गाइडलाइंस हैं कुछ एक। नेशनल असेसमेंट सेंटर NAC यानी राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र किसके मूल्यांकन के लिए बनाया गया है? ये बनाया गया है बच्चों के मूल्यांकन के लिए। और इसका नाम क्या है? परख। परख इसका नाम है। अब बच्चों की मार्कशीट में उनके सहपाठियों, अध्यापकों और स्वयं के द्वारा दिए गए नंबर भी शामिल होंगे। तो फ्रेंड्स अब बच्चों को उनके सहपाठी भी नंबर देंगे, उनके टीचर्स भी, और खुद भी वो खुद का मूल्यांकन भी करेंगे कि खुद हम कितने काबिल बने हैं इस शिक्षा से, वो खुद को नंबर देंगे। राष्ट्रीय आकलन केंद्र यानी नेशनल असेसमेंट सेंटर का नाम क्या होगा? परख। और परख की फुल फॉर्म क्या होगी? <clears throat> Performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development, ये इसकी फुल फॉर्म रहेगी। तो इसको भी याद रखें आप। स्कूली शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा यानी नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क NCF किसके द्वारा तैयार किया गया है? <clears throat> तो फ्रेंड्स किसके द्वारा तैयार किया जाएगा? NCERT के द्वारा। NCF 2005 national curriculum framework, NCERT की पहले बता चुका हूँ full form, national council of educational research and training. तो NCF 2005 से संबंधित फ्रेंड्स 4 वीडियोज़ मेरे चैनल पर पहले अपलोड हैं, बहुत सारे दोस्तों ने वो देखे हैं, वो भी ज़रूर देख लें। भारत में ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड की शुरुआत कब हुई थी? ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कब आया था? कमेंट्स में जवाब लिख कर दीजिए। अगले वीडियो में और भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स शामिल होंगे एजुकेशन से संबंधित। तो फ्रेंड्स मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर अब शिक्षा मंत्रालय का नाम क्या होगा?
तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय था पहले, फिलहाल किसके अंतर्गत आएगी शिक्षा, किस मंत्रालय के अंतर्गत आएगी? पहले आती थी मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अधीन। तो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो इस का राष्ट्रीय शिक्षा नीति का अगला पार्ट थर्ड पार्ट जरूर देखें, पहले दो पार्ट कवर हो चुके हैं। फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद।